हेलो फ्रेंज, वेलकम टू आज चानल ग्यान फो यू दोस्तों इस चानल पर आप देखेंगे आध्यात्मिक देश और दुनिया, वास्त शास्त्र और घरेलू चिकित्सा के कुछ गुणकारी उपाए जानिये द्रौपदी ने ऐसा क्या दिया श्राप जो आज तक है कुट्ते परिशान महाभारत के बारे में तो सब जानते हैं सब ने सुनी ही होगी या टीवी पर तो देखी ही होगी महाभारत के मुख्य पात्रों के बारे में तो सुना ही होगा महाभारत में बहुत सारे श्राप भी दिये गए थे उन में से एक श्राप द्रोपादी ने भी कुट्तों को दिया था चलिए आज आपको बताते हैं द्रोपादी के उसी श्राप के बारे में यह बात तब की है जब अर्जुन द्रोपादी को विवाह करके घर लाए थे तो मा कुंती ने अंजाने में सभी भाईयों को ये अदेश दे दिया था कि सभी भाई मिलकर बराबर उसका उपभोग करेंगे पं एक वर्ष किसी एक ही पांडव के साथ अपना समय व्यतीत करेगी और जो भी इसका उलंगन करेगा उसकी कड़ी सजा ये होगी कि अपराधी को तुरंथ ही एक वर्ष के लिए वनवास चाना पड़ेगा जब द्रोपादी किसी पांडव के साथ कक्ष में समय व्यतीत कर रह तो कोई दूसरा पांडवुस कक्ष में प्रवेश नहीं करेगा इसी दौरान कुछ ऐसी घटना घटत हुई जिसकी वजह से कुत्तों को यह श्राप मिला की उनको सवास करते समय पूरी दुनिया देखेगी। और नोचने लगा यल्दवार के बाहर पादुका नहुने की वजह से जब भीम शयन कक्ष में दाखिल हुए तो उन्होंने अपने जैश्ट प्राता युधिष्टर को द्रौपा दी के साथ अंत्रंग संबंधों में लिप्त देख लिया यल्वह क्रोधित होकर कक्ष से बाह और कुछ दूर जाकर उन्होंने देखा कि एक कुट्ता महराज युधिष्टर की पादुका को नोच रहा है शल भीम का क्रोध और बढ़ गया एल उन्होंने समूल कुट्ता प्रजाती को यह श्राप दिया कि यह देख जिस तरह आज मैं खुद में शर्म महसूस कर रहा पूरी दुनिया भी तुम्हें सेक्स करते हुए देखेगी हम उमीद करते हैं कि आपको इस चैनल के मध्यम से रोचक जानकारियां दे सके आप अपने सुझाव हमें कमेंट में भेजिए और अगर आप किसी कहानी या तथ्य के बारे में जानकारी चाहते हैं तो वो भी हमे कमेंट बॉक्स में भेजिए और हमारे चानल को सब्सक्राइब करें धर्निवाद